Bank Nifty open at 42,708, high भी उसी के आसपास लगाया है, लो लगाया है 42,105 and finally closed at 42,280. As for the Nifty, it opened at 19,027, high लगाया है 19,047, लो लगाया है 18,837 and finally closed at 18,815. Hey traders, welcome back to the 90% channel. तो चलिए देखते हैं मार्केट कल कहाँ मूव कर सकता है एंड हम कहाँ ट्रेड ले सकते हैं। Bank Nifty में कंटिन्यूस तीन दिन से फॉल आ रहा है। आज 42,500 का लेवल भी ब्रेक कर दिया है एंड उसके नीचे कहीं क्लोजिंग दे दी है। आज मंथली एक्सपायरी भी थी, तो चलिए देखते हैं हम कहाँ ट्रेड ले सकते हैं। Bank Nifty gap down open हुआ, उसके बाद कंटिन्यूस एक डाउन साइड का मूव दे रहा था। सेकेंड हाफ में साइडवेज हो गया एंड यहाँ कहीं क्लोज हुआ है। Bank Nifty ने 42,500 लेवल के नीचे एक क्लोजिंग दे दी है एंड यहाँ पे रिवर्स पोल एंड फ्लैग का एक पैटर्न बनाया है। तो कल अगर यहाँ कहीं फ्लैट ओपन होने के बाद 42,200 को नीचे की साइड पे क्रॉस करता है तो 42,000 तक आ सकता है। कल हमें स्टॉप लॉस ट्रेलिंग करना पड़ेगा क्योंकि Bank Nifty कंटिन्यूस तीन दिन से गिर रहा है, तो 42,000 के आसपास कहीं सपोर्ट फाइंड कर सकता है एंड सेकेंड हाफ में एक प्रॉफिट बुकिंग भी देखने को मिल सकती है। यहाँ कहीं गैप डाउन ओपन होता है तब भी एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है। तो कल अगर ऊपर की साइड का Price Action बना रहा होगा तो हम भी एक प्रॉफिट बुकिंग के साथ एक ट्रेड प्लान कर सकते हैं एंड हमारा टारगेट यहाँ तक का रहेगा। उसके बाद मार्केट ये एंड ये लेवल के बीच में वॉलेटाइल हो सकता है।
यहाँ कहीं गैप अप ओपन होता है तब भी ये एंड ये लेवल के बीच में वॉलेटाइल हो सकता है। Bank Nifty कंटिन्यूस मूव कर रहा है एंड कल फ्राइडे भी है तो एक वॉलेटिलिटी देखने को मिल सकती है। तो चलिए Nifty के बारे में बात कर लेते हैं। Nifty ने भी 19,000 के लेवल को ब्रेक कर दिया है एंड उसके नीचे यहाँ कहीं क्लोजिंग दे दी है। यहाँ ये सपोर्ट के आसपास कहीं होल्ड कर रहा है। तो चलिए देखते हैं हम कहाँ ट्रेड ले सकते हैं। Nifty गैप डाउन ओपन होने के बाद सीधा नीचे की साइड पे मूव कर दिया एंड सेकंड हाफ में यहाँ कहीं साइडवेज हुआ है। यहाँ एक ही रेंज में ट्रेड कर रहा है। तो कल अगर फ्लैट ओपन होने के बाद 18,840 को नीचे की साइड पे क्रॉस करता है तो हम अगेन सेलिंग साइड का ट्रेड प्लान कर सकते हैं एंड हमारा टारगेट 18,600 500 तक का हो सकता है। अगर यहाँ कहीं गैप डाउन ओपन होता है तो Nifty में भी एक प्रॉफिट बुकिंग देखने को मिल सकती है, क्योंकि तीन दिन में Nifty ऑलमोस्ट 750 प्लस पॉइंट गिर चुका है। तो कल फ्लैट ओपन होने के बाद हम एक सेलिंग का ट्रेड तो प्लान करेंगे, लेकिन क्वांटिटी कम रखेंगे। मार्केट कंटिन्यूस गिर रहा है। उसके बाद अगर ये यहाँ कहीं एक या दो दिन के लिए होल्ड करता है, उसके बाद अगेन ब्रेकडाउन देता है, तो हम एग्रेसिव सेलिंग का ट्रेड यहाँ पे प्लान कर सकते हैं। यहाँ कहीं गैप अप ओपन होता है तो ये लेवल के बीच में वॉलेटाइल टू साइडवेज हो सकता है एंड एक इनसाइड कैंडल देखने को मिल सकती है। All right traders, that wrap up our daily market analysis video. अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी हो तो give it a thumbs up, subscribe to the channel and hit the notification bell. See you all in the next one. Happy trading.